नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. जैसा कि आप जानते ही हैं कि सपा संरक्षक mulayam singh yadav जी अब हमारे बीच नहीं है। mulayam singh yadav जी जिन्होंने राजनीति में एक अलग ही परचम लहराया, उत्तर प्रदेश के तीन बार मुख्यमंत्री रहे, वहीं एक बार रक्षा मंत्री वह रहे, दस बार विधायक और सात बार सांसद रह चुके नेताजी, जिन्होंने राजनीति में एक अलग ही मुकाम हासिल किया। नेताजी के चले जाने के बाद उनके चाहने वाले लगातार कई बड़ी-बड़ी मांगे कर रहे हैं। आपको बताना चाहेंगे कि जहां एक तरफ केंद्र सरकार ने ये ऐलान किया कि अब नेताजी को सम्मानित किया जाएगा पद्म विभूषण से, लेकिन यादव कुनबे के सदस्यों ने यहां पर मांग रखी कि जिस तरह से उनका कद रहा, उस कद को देखते हुए, उनके वर्चस्व को देखते हुए उन्हें पद्म विभूषण से नहीं बल्कि भारत रत्न से सम्मानित किया जाना चाहिए। यादव कुनबे के बड़े सदस्यों से लेकर छोटे-छोटे बच्चों ने भी यही मांग की। लेकिन अब देखा जाए तो यादव कुनबे से जुड़ी हुई, नेताजी से जुड़ी हुई एक और बड़ी खबर सामने आ चुकी है। नेताजी जो 10 अक्टूबर की सुबह बीते साल 2022 में इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए। कई गंभीर बीमारियों से वह पीड़ित थे। लंबे वक्त तक वह गुरुग्राम के मेदांता हॉस्पिटल में एडमिट रहे और उनकी सेवा में जुटे हुए नजर आए परिवार के सभी सदस्य। लेकिन नेताजी जब इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए, उस वक्त सैफई में जो भीड़ उमड़ती हुई नजर आई, देश के कोने-कोने से लोग उनके अंतिम दर्शन के लिए वहां पर पहुंच गए थे। वहीं अब उस सैफई में जहां पर, अ, mulayam singh yadav जी, अ, का जो गढ़ कहा जाता है, आज वहां पर mulayam singh yadav जी तो नहीं है, लेकिन उनके बेटे सपा प्रमुख akhilesh yadav, अ, अपनी पार्टी की, अ, पार्टी को कमान को संभाले हुए हैं। चाचा शिवपाल सिंह यादव के साथ मिलकर एकजुटता का संदेश दे रहे हैं और उनकी पत्नी dimple yadav सांसद के तौर पर नेताजी की विरासत मैनपुरी लोकसभा सीट को संभाल रही हैं। ऐसे में देखा जाए तो गौर किया जाए इटावा शहर के बारे में, इटावा में समाजवादी पार्टी का एक अलग ही वर्चस्व है और इटावा शहर को एक अलग ही विकास करते हुए नजर आए नेताजी। और आज उ-, उसी इटावा शहर से मांग उठ रही है कि अब उसका नाम mulayam nagar कर दिया जाए। जी हाँ, जानकारी के लिए आपको बता दें, अंदरूनी सूत्रों के मुताबिक यही दावा किया जा रहा है कि सपा इटावा का नाम बदलकर mulayam nagar रखने की जल्द मांग करने वाली है। इसको लेकर समाजवादी पार्टी की तरफ से जिला पंचायत इटावा की बैठक का प्रस्ताव भी रखा जाएगा। जहां एक तरफ गणतंत्र दिवस पर हुए पद्म पुरस्कारों में नेताजी का नाम भी शामिल रहा, वहीं दूसरी ही तरफ अब देखा जाए तो नेताजी के सम्मान में जल्द से जल्द ये फैसला लिया जा सकता है। उन्नीस सौ उनतालीस में बाईस नवंबर के दिन उनका जन्म हुआ। पहलवान के तौर पर भी वह जाने जाते थे। वहीं यूपी में जिस तरीके से उन्होंने कमान को संभाले रखा, अब देखा जाए तो इटावा जिला पंचायत की बोर्ड बैठक में प्रस्ताव पास करने की तैयारी में है। ऐसे में mulayam singh yadav, ने यहाँ पर अब देखा जाए तो भाजपा में टेंशन अब भी बढ़ा दी है। इटावा को mulayam nagar करने का जल्द ही जिला पंचायत बोर्ड पास करके भेजेगा। वहीं जिला पंचायत अध्यक्ष अभिषेक यादव ने 24 सदस्यीय बोर्ड के सदस्यों के साथ प्रस्ताव की बैठक की थी और सदस्यों ने मौखिक रूप से सहमति भी दे दी है। वहीं अब योगी सरकार प्रस्ताव को हरी झंडी देकर इटावा का नाम mulayam nagar करती है तो जिला पंचायत और मुलायम कुनबे की वाहवाही होगी। ऐसे में देखा जाए तो योगी सरकार के नेतृत्व में ये अहम फैसला लिया जाएगा। CM योगी आदित्यनाथ अगर इस प्रस्ताव को पास कर देते हैं तो कहीं ना कहीं योगी आदित्यनाथ की तरफ से एक बहुत ही शानदार यहाँ पर तोहफा मिलेगा यादव कुनबे को और समाजवादी पार्टी को। अब देखना होगा कि क्या वाकई में इटावा को mulayam nagar किया जाएगा। इस पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।